अंचान के अनुसार हर साल भादरपद माह में शुकल पक्ष की तृतिया तिथी को हर्तालिका तीज का पर्व मनाया। जाता है, इस दिन मा गोरा पार्वती और शिव जी की विधिपूर्वक पूजा की जाती है, करवा चौथ की तरह ही यह है। वरत भी बहुत कथिन माना जाता है, इस दिन महिलाईं दिन भर निर्जला वरत रखती है, हरतालिका तीज का वरत. रखने वाली महिलाएं करवा चौत की ही तरह शाम को चंद्रोदे होने के बाद चंद्रमा को अर्ग्या देकर व्रत खोलती है सुहागिन महिलाओं के द्वारा अखन सौभाग्य की प्राप्ती के लिए यह व्रत रखा जाता है वहीं कुवारी लड़कियां भी अच्छे वर की कामना के साथ इस व्रत को रखती हैं मान्यता है कि इस व्रत को करने से वेवाहिक जीवन सुख मया होता है और पती पतनी के बीच आपसी प्रेम बढ़ता है ऐसे में चलिए जानते हैं हर्तालिका तीज की तिथी, शुग मुहूर्थ और पूजा विधी के बारे में हर्तालिका तीज पूजा मुहूर्थ दो हजार तेईस हर्तालिका तीज की पूजा के लिए इस दिन तीन शुग मुहूर्थ हैं पहला मुहूर्थ सुबह 6.07.08.14 तक है उसके बाद दूसरा मुहूर्थ सुबह 9.11.00 से सुबह 10.00. इसके बाद तीसरा मुहूर्थ दोपहर 3.19.00 से शाम 7.01.00 मिनट तक है तीनों मुहूर्थ में आप कभी भी पूजा कर सकती है पूजन सामगरी, हर्तालिका तीज पूजा के लिए सबसे पहले भगवान शिव, माता पार्वती और भगवान गनेश की मिट्टी की मूर्ती की जरूरत होती है, इसके अलावा पीला वस्त्र, केले का पत्ता, जनेयू, सुपारी, रोली, बेल पत्र, धतूरा, शमी के पत्ते दूर्वा, कलश, अक्षत, घी, कपूर, गंगाजल, दही, शेहद और सोला श्रिंगार का सामान सिंदूर, बिंदिया, मेहदी, कुमकुम आदी, पूजा विधी, हर्तालिका तीज वरत के दिन सुबह उठकर स्नान आदी के बाद स्वच कपड़े पहने, फिर बाद में लेकर वरत का संकल्प करने के बाद पूजा आरंब करें, इस दिन माता पार्वती और शिव जी के साथ उनके पूत्र गणेश की पूजा भी की जाती है, माता पार्वती, भगवान शिव शंकर और गणेश जी की मिट्टी की प्रतिमाएं बनाएं, इसके बाद एक चौकी पर स्थापित करी, माता पार्वती को अक्षत, चुनरी, फूल, फल, धूप, दीप, आधी अर्पित करी, वही शिव जी को सफेद जंदन, बिलवपत्र, भांग, धतूरा, आधी अर्पित करी, भगवान शिव को सफेद फूल अर्पित करने चाहिए, भगवान शिव की प उजन करते समय ओम उमायाई नमह मंत्र का जाप करें, इसके बाद कुवारी का न्याएं अच्छे वर की कामना करें, हर्तालिका तीज दो हजार तेईस तिथी, हिंदू पंचांग के अनुसार भादरपद माह के शुकल पक्ष की तृतिया तिथी की शुरुआत, 17 सितंबर दिन रविवार को सुबह 11 बचकर 8 मिनट पर हो रही है, इस तिथी का समापन अगले दिन 18 सितंबर 2023, सोमवार को दोपहर 12 बचकर 49 मिनट पर होगा, ऐसे में हर्तालिका तीज 18 सितंबर को मनाई जाएगी, भूल कर भी न करें ये गलती, हर्तालिका तीज पती की वर्जित माना गया है, इसके अलावा वरत के दिन पूजा में वरत कथा जरूर पड़े, मान्यता है कि, जो महिला इस वरत को एक बार कर लेती है, उसे ये वरत जीवन भर रखना पड़ता है, यदि आप इस वरत को नहीं कर पा रही है, तो आपकी जगह आपके पती भी ये वरत कर सकते है,